Hello everyone, welcome to our channel, this is Srishti Agarwal. तो आप सभी कक्षा आठ के स्टूडेंट्स के लिए मैं लेकर आई थी आपका मॉडल पेपर सब्जेक्ट हिंदी का। अब आज हम देखने जा रहे हैं विषय English का ये मॉडल पेपर, जो कि आपकी एग्ज़ाम जो होने वाली है उससे हूबहू पैटर्न पर आधारित है। तो इससे आपको रियलाइज़ होगा कि आपकी कितनी तैयारी है और साथ ही आपको पता चलेगा कि किस तरह के पैटर्न में आपको क्वेश्चन मिल रहे हैं। तो आपको पाठ्यक्रम तो मैंने बता ही रखा है किस किस चैप्टर में से क्या क्या वेटेज रहने वाला है। सब्जेक्ट हिंदी का हम देख ही चुके हैं ये मॉडल पेपर। अब हम देखेंगे सब्जेक्ट English का मॉडल पेपर। तो बिना देरी के स्टार्ट करेंगे सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन से। यहाँ पर पार्ट्स में डिवाइडेड है ये आपका कंप्लीट English ka paper। सबसे पहले पार्ट वन में आपको मिलेंगे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस, जिसमें आपको ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन मिलेंगे। आपको कोई भी एक करेक्ट आंसर फिल करना है ब्रैकेट में। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, will you take blank picture of us. तो यहाँ देखिए एन आ नहीं सकता क्योंकि एन आता है वोवल से आगे, ए ई आई ओ यू से पहले, ठीक है। Will you take a picture of us, यहाँ पर अ आएगा क्योंकि जब आप किसी से पूछते हैं ना कि क्या आप मेरे साथ में एक, हमारे साथ में एक फ़ोटो ले सकते हैं, तो यहाँ पर एक फ़ोटो का अर्थ होगा अ, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा आपका ए ऑप्शन। ये आपको खुद से करना है, बट मैं आपको हिंट के तौर पर इनका आंसर बताती जा रही हूँ। सेकंड क्वेश्चन है, the earth is round and it has more sea area blank land. Earth तो आपने देखी है कैसी होती है अपनी हमारी पृथ्वी, राउंड यानी गोल शेप में है, और ज़्यादातर जो एरिया है ना अर्थ का वो क्या है, सी एरिया यानी समुद्र है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, more sea area than land, ठीक है। जो लैंड से जो बहुत ज़्यादा है वो है सी एरिया। अब थर्ड क्वेश्चन क्या है, the train will leave in another half an hour, I blank reach the station in time to catch the train. जो ट्रेन है वो छूटने वाली है आ, अगले आधे घंटे में, तो मैं जो पहुंचा स्टेशन ट्रेन को पकड़ने के लिए करेक्ट टाइम पर पहुंचा, तो इसका क्या होगा, करेक्ट टाइम पर मुझे पहुंचना है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, आई आइदर आएगा नहीं और टू नहीं, I will reach the station in time to catch the train, या फिर I need reach the station in आवश्यकता, तो यहाँ पर नीड आ जाएगा, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा आपका।
फोर्थ क्वेश्चन है which of these is not related to a computer. Computer से कौन सा रिलेट नहीं कर रहा है? बहुत इजी क्वेश्चन है। माउस, कीबोर्ड, मॉनिटर कंप्यूटर के पार्ट से, बैडमिंटन एक गेम है, तो यहाँ पर डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। Which of underline letters has a different sound. बहुत ईजी क्वेश्चन है, डिफरेंट साउंड आपको आ, देखना है। देखिए हम बोल करके देखेंगे, पुट, कट, बट, शट। अब देखिए कट बट शट में यू आ रहा है, बट यहाँ पर अ की ध्वनि आ रही है, जबकि पी यू टी पुट में ऊ की मात्रा आ रही है, जिससे हम क्या कर देंगे, अलग कर देंगे, डिफरेंट साउंड है, तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का। The meaning of the word present is, present का अर्थ आपको बताना है। तो प्रेजेंट हम जो आज की बात हो रही है, यानी आपकी वर्तमान काल की बात हो रही है, उसके लिए भी बोलते हैं। और, और हम किसी को जब गिफ्ट देते हैं तो गिफ्ट का दूसरा नाम भी प्रेजेंट ही होता है, तो यहाँ पर गिफ्ट हो जाएगा ऑप्शन सेकंड करेक्ट, यहाँ पर प्रेजेंट की सेम मीनिंग का अर्थ। सेवेंथ क्वेश्चन है, I remove the roll top blank and pulled out the drawers. I remove the roll top, मैंने रोल टॉप को रिमूव किया, कैसे, completely, and pulled out the drawers, और ड्रॉर्स को बाहर की ओर खींचा। ठीक है, तो यहाँ पर क्या होना चाहिए आपके according, I remove the roll top completed and pulled out the drawers, I remove the roll top complete, completing, completely, तो यहाँ पर कंप्लीटली आना चाहिए, completely and pull out the drawers, तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन डी होना चाहिए। पार्ट सेकंड यहाँ पर है, अब आपको क्वेश्चन एट से मिलने वाला है, जो कि है question eleven, complete the blanks in the passage given below using the correct word from the bracket. आपको ब्रैकेट में वर्ड्स दिए हुए हैं, आपको पैसेज को कंप्लीट करना है। बहुत इजी है ये भी। It was Meena's first train journey होगा यहाँ पर। देन आ जाएगा she was excited to see the huge train on the platform. उसकी पहली जर्नी है मीना की ट्रेन की, ठीक है, वो बहुत एक्साइटेड है बड़ी ट्रेन देखकर। कहाँ पर ट्रेन कहाँ पर खड़ी रहती है, प्लेटफॉर्म पर। तो train made a lot of क्या, lot of noise as it come to stop at the station. Meena held her father's hand, father का हैंड पकड़ा मीना ने। They walked on on to the train together, और उन्होंने वॉक किया ट्रेन की तरफ दोनों ने साथ में। तो इस तरह से आपको चारों ही अर्थ लिखने थे, यहाँ चारों ही वर्ड लिखने थे, बहुत इजी है ये भी। ट्वेल्व क्वेश्चन है, write the plural form of the following words. आपको प्लूरल फॉर्म बताना है नाइफ और चाइल्ड का, बहुत इजी है ये भी। नाइफ में एफ ही आ रहा है, नाइफ्स हो जाएगा, आई वी एस से आप इसे कर देंगे, N K N I F V S knives ठीक है? नाइफ्स हो जाएगा के एफ़ ही हट जाएगा और नाइफ्स हो जाएगा ये वी ई एस आ जाएगा यहाँ पर। और चाइल्ड में चाइल्ड का होता है बच्चा और अर्थ, और जबकि जो बहु, बहुत सारे बच्चे होते हैं, बहुवचन में बोलते हैं चिल्ड्रन आर ई एन को कनेक्ट कर देंगे। थर्टीन क्वेश्चन है write the missing letter in the following words आपको फॉलोइंग वर्ड्स में मिसिंग लेटर बताना है। देखिए, यहाँ क्या लिखा हुआ है, अच्छे से पढ़िए इसे। M O N T A blank N mountain होगा ये। M O U N T A I N mountain यानी पर्वत श्रृंखला को बोलते हैं माउंटेन पर्वत। यहाँ पर है A F T blank R N O blank N यहाँ हो जाएगा आफ्टरनून दोपहर का समय को आफ्टरनून बोलते हैं। A F T E R N double O N afternoon यानी दोपहर, ठीक है? फोर्टीन क्वेश्चन है, बहुत ही इजी पेपर लग रहा होगा आपको देखकर कि इसी तरह आपको भी तैयारी करनी है ताकि आपको इजी लगे। और अगर अभी तक आपकी तैयारी नहीं है तो इस पेपर को करने के बाद आप समझ आ जाएगा कि आपकी कितनी तैयारी है। तो किसी भी चैप्टर को आपको छोड़ना नहीं है, सारे के सारे जो पैटर्न दे रखे उसी से आपको पेपर करना है अपना तैयारी। Don't use mobile phone blank driving vehicle तो आपको मोबाइल फ़ोन का यूज़ नहीं करना चाहिए जब आप ड्राइविंग कर रहे हैं तो यहाँ पर हो जाएगा वाइल वाइल का यूज़ जब के लिए करेंगे यहाँ पर। Don't use mobile phone while driving vehicle fifteen question है arrange the words in proper order to make meaningful sentence आपको वर्ड्स को अरेंज करना है प्रॉपर मीनिंगफुल सेंटेंस के through they makes daily wear they make they mask daily wear they wear mask daily jumped jumped the Himanshu river into यहाँ हो जाएगा Himanshu jumped into the river ठीक है? सिक्सटीन क्वेश्चन है fill in the blanks with the help of word given in the bracket आपको वर्ड्स के थ्रू ब्रैकेट से उठाना है कोई भी करेक्ट वर्ड और इन दिए गए सेंटेंस को फिल करना है। Always blank seat belt while driving तो आपको क्या करना चाहिए? हमेशा पहननी चाहिए सीट बेल्ट जब आप ड्राइविंग कर रहे हैं तो यहाँ हो जाएगा always wear a seat belt while driving then है do not blank the speed limit in crowded area while driving तो do not speed limit in crowded area तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? Do not slow the speed limit in crowded area while driving. Do not cross the speed limit. ठीक है स्पीड लिमिट को क्रॉस नहीं करना चाहिए। यहाँ पर क्या आ जाएगा?
क्रॉस, ठीक है, स्लो नहीं आएगा, क्रॉस आएगा। ऊपर वाले में आ जाएगा ऑलवेज वियर और यहाँ आ जाएगा do not cross the speed limit. जो आपको स्पीड लिमिट दे रखी होती है ना रोड पे, उससे ज़्यादा नहीं करनी चाहिए क्राउडेड एरिया में, ठीक है, जब आप ड्राइविंग कर रहे हैं। तो पार्ट सेकंड तक तो बहुत ही ईजी लगा होगा आपको, सारे क्वेश्चन के क्वेश्चन हमने आंसर देख ही लिए हैं। अब पार्ट थर्ड है जिसमें है आपको एक पैसेज मिला है, read the passage carefully and answer the question given below. आपको पैसेज दिया गया, बहुत ही पढ़ा हुआ चैप्टर। देखिए the best present Christmas present in the world आपका पहला ही चैप्टर है, उससे ही ये पैराग्राफ दिया हुआ है। बहुत अच्छे से हम समझ चुके हैं इस चैप्टर को। अगर नहीं समझा है आपने अभी तक तो आप हमारी चैनल की प्लेलिस्ट से इस चैप्टर को ज़रूर से देखें, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। इससे आपको काफ़ी सारे क्वेश्चन अपने एग्जाम में देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। तो यहाँ उसी से रिलेट दिया हुआ है, I spotted it in a junk shop in Bridport, a roll top desk. The man said it was early 19th century and oak. I had wanted one but they were far too expensive. This one was in a bad condition, the roll top in several pieces, one leg clumsily, uh, clumsily mended, scorch marks uh, all down one side. It was going for very little money. I thought I could restore it. It would be a risk, a challenge, but I had to have it. I paid the man and brought it back to my workroom at the back of the garage. I began work on it on Christmas Eve. ठीक है, तो ये था पैराग्राफ। इसमें से रिलेट आपको कुछ क्वेश्चन पूछे गए हैं जिनके आपको आंसर करने हैं, जो कि इसी पैराग्राफ में उपलब्ध हैं। How old was the roll top desk, where did the author find it? तो कितनी ओल्ड थी रोल टॉप डेस्क? तो जो ऑथर ने इसको फाइंड किया था ब्रिजपोर्ट में एक जंक शॉप में, ठीक है। और इसका जो how old was the roll top desk, तो it was early nineteen century and oak से बनी हुई थी वो, ठीक है। What was the condition of the desk, कैसी थी डेस्क की कंडीशन? तो very bad condition, it was very bad condition. The roll top in several pieces, one leg closely mended, scorch marks all down one side. Where did the author find the junk shop? कहाँ पर फाइंड किया जंक शॉप को फाइंड? तो यहाँ पर पहली लाइन में है ब्रिजपोर्ट, ठीक है। नेक्स्ट है वेयर did, सॉरी, तो यहाँ पर इससे रिलेटेड ये क्वेश्चन हो गया। अब है question 18, where did the author bring the roll roll top desk after purchasing? क्या किया ऑथर ने? तो ऑथर अपने वर्क रूम में ले गया उसे और बिगिन उस पर वर्क करने लग गया उसे ठीक करने के लिए, ठीक है। When did the author begin to work on the desk?
तो author begin work on it on Christmas Eve, यहाँ पर आंसर इसका ये हो जाएगा। नेक्स्ट है write the opposite word from the passage for the following words. आपको अपोजिट बताना है। नियर का हो जाएगा फार, नियर यानी पास, और फार का, अ, फार हो जाएगा यहाँ पर दूर। लेट, लेट अर्ली हो जाएगा, ठीक है, लेट यानी लेट और अर्ली यानी जल्दी। तो ये हो गया आपका पैसेज से रिलेटेड क्वेश्चन। अब है read the following passage carefully, answer the question given below. आपको यहाँ पे भी पैसेज दिया गया है जिसे आपको रीड करना है और इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन पूछे गए हैं जिनके आपको आंसर करने हैं। तो इसे आप रीड करिए। What was the great stone face? The great stone face was a work of nature form on the perpendicular side of mountain by some immense rocks which had been thrown together so that when viewed at a proper distance they resemble the feature of a human face. तो आपको बताना है what was the great stone face. तो यहाँ हो जाएगा the great stone face a face was a work of nature. तो आप कंप्लीटली आंसर इसका लिख दीजिए, पैराग्राफ में एज इट इज दे रखा है आपको। How does the great stone face appear if spectator gets close to it? How does the great stone face appear? कैसे अपीयर हुआ? तो it is if the spectator approach too near he lost the outline and numerous face and could see only a heap of gigantic rocks piled, uh, one upon another. Next है identify write one word of following sentence. A very high hill, mountain को बोलेंगे, ठीक है, तो माउंटेन हो जाएगा यहाँ पर इसका आंसर। नेक्स्ट है a person watching an event. तो ऐसे यहाँ पर देखिए वह पर्सन जो देख रहा है इवेंट को, तो यहाँ पर हो जाएगा स्पेक्टेटर, ठीक है। दोनों ही आपको वर्ड दिए गए हैं आपके पैराग्राफ में और हिंट के तौर पे पहला लेटर दे रखा है जो कि बहुत ईजी हो जाता है आपको फाइंड आउट करने में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है when does great stone face appear to be alive. तो यहाँ पर इसका आंसर भी आपको इसी में मिल जाना है। Great stone face seem positively, uh, uh, positively to the life, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये आंसर यहाँ से स्टार्ट हो जाएगा। Seen from distance, the cloud clustering about it, the great stone face seemed positively to the alive. When was the popular belief about the stone face among the people?
Uh, it was the belief of many people that valley uh, owed much of uh, its fertility to the banyan face uh, that was continually uh, beaming over it. तो यहाँ पर इसका आंसर ये हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट के नेक्स्ट देखेंगे। Find out the word from the passage which mean gathering. Gathering यानी इकट्ठा होना, ठीक है। तो यहाँ पर इसका एक वर्ड देखना है क्लस्टरिंग। क्लस्टरिंग का भी अर्थ होता है इकट्ठा। क्लस्टरिंग बहुत ज़्यादा गुच्छे वाली चीज़ होती है ना, तो हम बोलते हैं कि clustering, it's what it was very clustering, यानी बहुत ज़्यादा गुत जो होती है गुत्थी, गुत्थी बन गई है, है ना, तो उसी को बोलते हैं। यहाँ पर क्लस्टरिंग का एक रूप होता है गैदरिंग, जो अब बहुत ज़्यादा, बहुत सारे लोग इकट्ठे होते हैं तो हम बोलते हैं गैदरिंग, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा क्लस्टरिंग। नेक्स्ट अगेन एक पैराग्राफ दे रखा है जिसे आपको रीड करना है, और अगर आपको इस टाइप के पैराग्राफ आपको एग्जाम में मिल जाएंगे ना तो आपके वैसे ही नंबर बहुत अच्छे मिल जाएंगे आपको, क्योंकि पैराग्राफ से आंसर ढूंढना बहुत ईजी होता है I think सभी के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर पैसेज दे रखा है कल्पना चावला से रिलेट। अब यहाँ पर क्वेश्चन देखेंगे हम, पैसेज आप रीड करिए। क्वेश्चन है which state did Kalpana Chawla belong to, कौन सी स्टेट से बिलोंग करती थी कल्पना चावला? तो Kalpana was, Chawla was an astronaut who belong to the Karnal district of Haryana state. Haryana state के करनाल डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करती थी। What was the duration of Kalpana Chawla first space mission? तो यहाँ पर हो जाएगा Kalpana first space mission in the space shuttle Columbia was 15 days 16 hour and 34 minute long. During this time she went around the earth 252 times. For what Kalpana Chawla was licensed? तो यहाँ हो जाएगा आंसर इसका, she was licensed to fly single and multi engine land, uh, land airplanes, uh, single engine sea planes and gliders. Identify and write one word for the uh, following group of word. A person who travel in a spacecraft, astronaut हो जाएगा ये, एस्ट्रोनॉट जो कि स्पेस में जाते हैं। नेक्स्ट है find out one word from the passage. Oldest, opposite बताना है आपको, ठीक है। तो ओल्डेस्ट का हो जाएगा यंगेस्ट, ठीक है, बहुत यंग थी कल्पना चावला, तो यहाँ पर यंगेस्ट हो जाएगा इसका अपोजिट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी थर्ड है, rearrange the following sentence in correct sequence. His axe fell into the river, He bought a golden axe the god of water appeared he wept and cried for help once a wood cutter was cutting wood near a river. तो ये आप समझ ही गए होंगे कि कौन सी कहानी है ये। ये है वुड कटर एंड एक्स की, जो कि एक लकड़हारा और कुल्हाड़ी की आपने कहानी सुनी होगी, जिसमें उसकी कुल्हाड़ी एक रिवर के पास में गिर जाती है। जब वो रोता है तो एक गॉडेस आती है, यानी देवी आती है, वो उससे सोने की कुल्हाड़ी देती है, बट वो उससे मना कर देता है, चांदी की देती है तो वो भी उसे मना कर देता है। वो जब अगर उसको अपनी कुल्हाड़ी देती है ना लकड़ी की, तो वो उसे एक्सेप्ट कर लेता है और इस बदले में उसे तीनों ही कुल्हाड़ी मिल जाती है, क्योंकि जो देवी है बहुत प्रसन्न होती है उसकी ईमानदारी से। तो फर्स्ट लाइन यहाँ पर आ जाएगी, once a wood cutter was cutting wood near a river. एक बार एक वुड कटर यानी लकड़हारा कटिंग कर रहा था वुड्स की एक नदी के पास। His axe fell into the river, उसकी कुल्हाड़ी गिर जाती है नदी में। The god of he wept and cried for help, वो रोया और चिल्लाया हेल्प के लिए। Then the god of water appear, जो वाटर की गॉड थी वो अपीयर हुए या हुए। He bought a golden axe, और जो उन्होंने उससे क्या दी, एक गोल्डन एक्स यानी सोने की कुल्हाड़ी, वो एक सोने की कुल्हाड़ी लाए। उसके आगे यहाँ पर सेंटेंस नहीं दे रखे, बस आपको इन्हीं को अरेंज करना था। बहुत ईजी है ये भी। अब देखेंगे पार्ट फोर, जिसमें है twenty four question. Imagine that you are Lakshya Raj living in Jaipur. Write a letter to your friend Hardik. Congratulation him on his success in the examination. You may use the following clues. आपको एक लेटर लिखना है अपने फ्रेंड को कॉन्ग्रेचुलेशन करने के लिए उसकी सक्सेस पर, asking him about his exam preparation और कॉन्ग्रेचुलेट ऑन his success. तो ये हमने हमारे चैनल पर देख रखा है, अगर नहीं देखा है आपने इस टाइप के लेटर तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट से चेकआउट कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर इसके अलावा में आप कर सकते हैं, अगर आपको लेटर नहीं आता है तो आपको एक और एडवांटेज यहाँ पर दिया गया है अथवा में, जिसमें है you are Gayatri और मोहन। आप लड़के हैं तो मोहन मान लीजिए अपने आप को, लड़की है तो गायत्री मान लीजिए, जो कि पढ़ रहे government upper primary school Kota में। Your father has been transfer to Ajmer, आपके फादर का ट्रांसफर हो गया अजमेर में। Write an application to your head master requesting him to issue your transfer certificate. तो आपको इश्यू करना है, ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट लेना है अपने हेडमास्टर को, एक एप्लीकेशन लिखनी है। ये बहुत बार हमने चैनल पर देख रखी है, तो इससे भी आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट से चेकआउट कर लें। चलिए नेक्स्ट देखेंगे ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन, जिसमें है एक शॉर्ट पैराग्राफ लिखना है, celebration of Independence Day in my school.
तो आपको यहाँ पर क्लूज भी दिए गए हैं, हिंट्स भी दी गई हैं, इनका यूज़ करते हुए आपको लिखना है एक पैराग्राफ हंड्रेड वर्ड का इंडिपेंडेंस डे यानी पंद्रह अगस्त के ऊपर, पंद्रह अगस्त का जो सेलिब्रेशन होता है उसके बारे में लिखना है। तो इसे आप लिखें। और इसके अथवा में आपको दे रखा है एक स्टोरी राइटिंग जो कि सेवेंटी टू एट्टी वर्ड में आपको लिखनी है, जिसमें हिंट दी गई है। Once a hare and tortoise, ये हेयर एंड टॉर्टोइज खरगोश और कछुए की कहानी हमारे चैनल पर आपको उपलब्ध है। अगर आपने नहीं याद किए तो आप वो भी हमारे चैनल की प्लेलिस्ट से चेकआउट कर सकते हैं। बहुत ईजी स्टोरी है ये, तो बहुत ही जल्दी याद हो जाएगी आपको अगर याद नहीं है तो। तो यहाँ पर आपको पता ही है कि एक बार की बात होती है, एक एक टॉर्टोइज और एक खरगोश रहता है। The hair was proud, यानी उसको प्राउड होता है अपनी स्पीड पर, तो वो क्या करते हैं, एक फन गेम खेलते हैं और टॉर्टोइज जो है वो इस चैलेंज को जीत जाता है और जो हेयर होता है उसे अपनी गलती पर पछतावा होता है, यानी कि आ, कोई भी छोटा बड़ा नहीं होता है, ठीक है, किसी का भी मजाक नहीं बनाना चाहिए। तो इस कहानी से हमें ये लर्निंग मिलती है, मॉरल मिलता है। तो इस तरह से डन होता है आपका चारों पार्ट्स में ये डिवाइडेड क्वेश्चन ट्वेंटी फिफ्थ तक कंप्लीट पेपर। उम्मीद है आपको पूरा पेपर अच्छे से समझ आ गया होगा। आधे क्वेश्चन तो हमने देख ही लिए हैं। पूरा पेपर आप इस तरह से करने की कोशिश कीजिए कि आपकी कितनी तैयारी है उस हिसाब से, ठीक है। अगर आप अच्छे से तैयारी करेंगे पेपर की तो आपके मार्क्स जो हैं एट्टी आउट ऑफ एट्टी आने वाले हैं। तो इस तरह और भी पेपर्स के हम मॉडल पेपर देखेंगे, तो जुड़े रहे हमारे चैनल के साथ। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।